ये करने जा रहे हैं, ये हमारे तीन कानून हैं ए बी सी, और इस तरह से हम इनको पार्लियामेंट में लाएंगे। ये जो कंसल्टेशन और डायलॉग है ये किसानों के साथ काफी कम हुआ जब आपका कानून बन चुका था। मेरा सवाल आपसे ये है, जो अब प्रक्रिया हो रही है कि किसान नाराज हैं, आप उनको समझा रहे हैं कि ये जो कानून है ये आपके हित में है, अगर आप पहले ही समझाते, उनको विन ओवर करते, जैसे आप चुनाव में करते हैं, आप वादा करते हैं कि मैं करने वाला हूं, समझाते हैं फिर जाके करते हैं, अगर आप वो प्रोसेस करते तो शायद इस तरह की नाराजगी किसानों में नहीं होती।
नहीं, मुझे लगता है कि अभी जो बातचीत चल रही है उसमें किसानों के मन में जो भ्रम है उसको दूर करने में हमें सफलता मिलेगी।
आप कह रहे हैं भ्रम है, हमने वीके सिंह जी से सुना जो कि आपके साथी हैं कैबिनेट में, वो कहते हैं कि मिडलमैन है ये, किसान कम दिखते हैं, बिचौलिए ज्यादा दिखते हैं। हमने कांग्रेस के एक एमपी से सुना कि खालिस्तानी एलिमेंट्स आ गए हैं काफी सारे, वो हाईजैक और टेक ओवर कर रहे हैं इस आंदोलन को, रविंदर बिट्टू ने ये कहा। हमने हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर से सुना कि जो एंटी सोशल एलिमेंट्स हैं उनका प्रभाव बन रहा है। क्या आपको लग रहा है कि ये जो आंदोलन है ये हाईजैक हो रहा है खालिस्तानियों द्वारा या एंटी सोशल एलिमेंट्स द्वारा?
नहीं, मैं समझता हूँ कि अभी मैं जिन किसान यूनियन से बात कर रहा हूँ वो सब किसानी के क्षेत्र में काम करने वाले लोग हैं, किसानी का अनुभव भी उनको है। मुझे लगता है कि कुल मिला के जो आंदोलन है वो किसानों का आंदोलन है और किसानों के आंदोलन के जो नेता हैं उनसे मेरा बात करना ये मेरा धर्म है, इसलिए मैं चर्चा भी कर रहा हूँ और मेरी कोशिश है कि हम लोग रास्ता निकालने में सफल हों। और मैं पॉलिटिकल लोगों से भी कहना चाहता हूँ कि उनको किसानों के नाम पर सियासत नहीं करना चाहिए। kisan andolan है, किसान आए हुए हैं, किसान यूनियन ने उनको इकट्ठा किया है, वो बेचारे तप रहे हैं, सर्दी में ठंड से तकलीफ पा रहे हैं और आप हर लगे ना फिटकरी और रंग चोखा ही चोखा जाकर और आप मीडिया से रूबरू होके कह दो कि हम समर्थन करते हैं, तो ऐसे एक आदमी के समर्थन से वहाँ कुछ होने वाला तो है नहीं। और जहाँ तक मोदी जी का सवाल है तो मोदी जी को देश में चाहने वाले भी करोड़ों लोग हैं, तो स्वाभाविक रूप से जिसको चाहने वाले करोड़ों में हैं और जिसको जनता ने प्रधानमंत्री बनाया है और जनता में सर्वाधिक लोकप्रिय व्यक्तित्व तो आज के समय में वो हिंदुस्तान में है, तो कुछ लोग उनका विरोध करने वाले भी रहेंगे। तो विरोध करने के लिए प्लेटफॉर्म है, आप अपनी पार्टी की सभा कीजिए, आप अपनी पार्टी का वक्तव्य दीजिए, हम उनको जवाब देंगे।
मांग ये उठी कि जो अमीर किसान है वो ज्यादा इस आंदोलन को हवा दे रहे हैं क्योंकि उनके और जो मिडलमैन है उनके इंटरेस्ट को सूट नहीं करता, इसलिए वो गरीब किसानों को आगे कर रहे हैं। एक, क्या आप इस बात से सहमत हैं?
नहीं, देखिए, किसान माने किसान, वो किसान बड़ा हो या छोटा हो, हमारी नज़र में वो किसान है। और जब हम कोई योजना का सृजन करते हैं तो कोशिश करते हैं कि हर किसान को लाभ मिले। आज फर्टिलाइजर की सब्सिडी मिलती है तो छोटे को भी मिलती है, बड़े को भी मिलती है। लेकिन जो छोटा किसान है, जिसकी संख्या हिंदुस्तान में ज़्यादा बड़ी है, उस किसान को सरकार की योजनाओं की सहायता की ज़्यादा ज़रूरत है। और उसको फोकस करके हम लोग इस बात का प्रयत्न जरूर करते हैं कि जो छोटा किसान है उसके पास अपना निवेश नहीं है, उसके पास दूसरा कोई निवेश करने के लिए पहुंचता नहीं है, तो सरकार की योजनाएं ऐसी बने कि वो छोटा किसान फायदे की तरफ आए।
प्राइवेट मोनोपोली हो सकती है कि अंबानी अडानी का एग्जाम्पल दिया जाता है कि इनका दबदबा हो जाएगा और प्राइवेट की मोनोपोली हो जाएगी।
मैं ऐसा मानता हूं कि हिंदुस्तान की गांव की परंपराएं और कृषि की अर्थव्यवस्था यह इतनी मजबूत है हिंदुस्तान में कि इसको पुरातन काल में भी कोई नहीं डिगा पाया और संकट के समय भी इस अर्थव्यवस्था ने अपनी प्रासंगिकता समय समय पर आ, सिद्ध की है। अभी कोविड का भी संकट आया तो दुनिया के तमाम सारे सारे कल कारखाने बंद हो गए, लेकिन गांव बचा रहा और खेती बची रही।
विवादास्पद मुद्दों से आप दूर रहे, आपने कहा कि आप हल निकालना चाहते हैं। हमारी उम्मीद यही है कि सरकार और किसानों के बीच का जो टकराव है उसमें कुछ ना कुछ हल जरूर निकले। आपने वक्त निकाला, इसके लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत धन्यवाद राहुल भाई।